किस पक्षी को रात का राजा माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए तोता, बी मोर, सी उल्लू, डी बाज। आपका सही ऑप्शन है सोने का मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपका ऑप्शन है A Amritsar, B Agra, C Udaipur, D Bhopal. आपका सही ऑप्शन है इंसान को एक दिन में कितना लीटर पानी पीना चाहिए? आपका ऑप्शन है ए दो लीटर, बी पाँच लीटर, सी छह लीटर, डी आठ लीटर। आपका सही ऑप्शन है ऐसा कौन सा शहर है जो तीन भाषाओं से मिलकर बना है? आपका ऑप्शन है A Delhi, B Mumbai, C Kolkata, D Ahmedabad. आपका सही ऑप्शन है ऐसा कौन सा जीव है जो खड़े होकर सोता है? आपका ऑप्शन है ए हाथी, बी घोड़ा, सी बंदर, डी जिराफ। आपका सही ऑप्शन है ऐसा कौन सा जीव है जो अपनी जीभ बाहर नहीं निकाल सकता है? आपका ऑप्शन है ए बकरी, बी बालू, सी घोड़ा, डी मगरमच्छ। आपका सही ऑप्शन है नींबू पानी किस रोग देश को ठीक करता है? आपका ऑप्शन है ए कब्ज, बी पथरी, C sugar, D blood pressure. आपका सही ऑप्शन है।
भारत में सबसे ज्यादा कौन सी सब्जी खाई जाती है? आपका ऑप्शन है ए आलू, बी प्याज, सी सलगम, डी टमाटर। आपका सही ऑप्शन है भारत में कौन से प्रधानमंत्री कभी विदेश नहीं गए? आपका ऑप्शन है A Modi, B Chaudhary Charan Singh, C Rahul Gandhi, D Manmohan Singh. आपका सही ऑप्शन है भारत का सबसे पसंदीदा खाना कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए खीर, बी खिचड़ी, सी दाल चावल, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है मंगला नामक तेल कुआं किस राज्य में स्थित है? आपका ऑप्शन है A Punjab, B Bihar, C Rajasthan, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है टीवी का आविष्कार किसने किया? आपका ऑप्शन है ए वाटरमैन, बी च लास बेब, सी बराडसा, डी जे एल बेर्ड। आपका सही ऑप्शन है किस पेड़ का पत्ता हीरे से भी ज्यादा महंगा बिकता है? आपका ऑप्शन है ए अमरूद का पत्ता, बी आम का पत्ता, सी कोण का पत्ता, डी नीम का पत्ता। आपका सही ऑप्शन है विश्व की सबसे बुद्धिमान मछली कौन सी है? आपका ऑप्शन है A dolphin, B shark, C whale मछली, डी झींगा मछली। आपका सही ऑप्शन है।
भारत में कौन सा अनाज सबसे ज्यादा खाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए दाल, बी रोटी, सी चावल, डी मकई की रोटी। आपका सही ऑप्शन है भारत में लठमार होली कहाँ खेली जाती है? आपका ऑप्शन है ए आगरा में, बी मथुरा में, सी बनारस में, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है कौन से देश में अमीर लोग अपने बदले दूसरे को जेल में बेचते हैं? आपका ऑप्शन है A Bharat, B Japan, C चीन, डी अमेरिका। आपका सही ऑप्शन है भूत सवार होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आपका ऑप्शन है ए सनक सवार होना, बी काम के प्रति जागरूक, सी व्यर्थ का कार्य करना, डी उत्तरदायित्व उठाना। आपका सही ऑप्शन है गांधी जी किस जाति के थे? आपका ऑप्शन है ए धोबी, बी चमार, सी वैश्य, डी पंडित। आपका सही ऑप्शन है किस त्योहार पर हम दीपक जलाते हैं? आपका ऑप्शन है A Deepawali, B Holi, C Dussehra, D Makar Sankranti. इसका आंसर आप कमेंट में बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।